Okay, welcome guys. Uh, today we will discuss about a complication of DKA. तो DKA से रिलेटेड एक क्वेश्चन आया था आपके एग्जाम में अभी कि DKA में most common cause of death क्या होता है। तो most common cause of death होता है DKA के अंदर Cerebral Edema. अब देखते हैं हम Cerebral Edema डेवलप क्यों होता है DKA के पेशेंट में। मान लीजिए DKA का पेशेंट अभी आपके पास में आया, जब भी DKA का पेशेंट आएगा DiabeticKetoacidosis वाला, उसका जो ब्लड का ग्लूकोज लेवल होता है बहुत ज़्यादा होता है। अब क्योंकि ब्लड का ग्लूकोज लेवल ज़्यादा है तो ब्लड जो होगा थिक हो जाएगा। वो क्या करता है, क्योंकि जहाँ पे भी ग्लूकोज होता है वो वाटर को खींचता है अपनी तरफ, तो उसकी वजह से ब्रेन के अंदर का जितना भी वाटर था वो एब्जॉर्ब होके ब्लड की तरफ चला जाता है। तो जो न्यूरॉन्स होते हैं वो डिहाइड्रेटेड हो जाते हैं। तो DKA के पेशेंट में इनिशियली तो ब्रेन के अंदर डिहाइड्रेशन चल रहा होता है, लेकिन वो आपके पास में ट्रीटमेंट के लिए आया। अब जब वो ट्रीटमेंट के लिए आएगा आपके पास में, आप उसका मेन स्टे होता है ट्रीटमेंट का, हमको आईवी फ्लूइड देना होता है और साथ में हमको insulin देना होता है। अब मान लीजिए अगर आपने इसका insulin दिया तो इसका ग्लूकोज लेवल कम होने लग जाएगा, और अगर आपने ध्यान नहीं दिया और ग्लूकोज लेवल मान लीजिए आपने बहुत जल्दी से कम कर दिया, साथ में बहुत सारा आपने आईवी फ्लूइड दिया, बहुत सारा आईवी फ्लूइड दिया, अगर बहुत सारा आईवी फ्लूइड देंगे तो अब इसका जो ब्लड है बहुत थिन हो जाएगा, बहुत डाइल्यूटेड हो जाएगा, इसकी ऑस्मोलारिटी बहुत कम हो जाएगी, क्योंकि ग्लूकोज भी कम हो गया insulin देके और बहुत सारा पानी भी डाल दिया आपने ब्लड के अंदर, तो ब्लड बहुत पतला हो जाएगा। अब क्योंकि ब्लड की ऑस्मोलारिटी बहुत कम हो गई, अब ये जो ब्रेन है ये सारा पानी अपनी तरफ एब्जॉर्ब कर लेगा, क्योंकि ये न्यूरॉन्स तो प्यासे बैठे थे, ये सारा प-, पानी को अपनी तरफ खींच लेंगे और जैसे खींचेंगे इस पेशेंट को, अगर बहुत फास्ट आपने रैपिड करेक्शन किया है तो इस पेशेंट को Cerebral Edema डेवलप हो जाएगा और उसकी वजह से पेशेंट की डेथ हो सकती है। वैसे तो DKA का मोर्टेलिटी रेट बहुत कम होता है, लेकिन अगर आपसे पूछ लिया जाए कि most common cause of death क्या होगा, तो मोस्ट कॉमन कॉज होगा Cerebral Edema, right. Thank you.